राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में जो वाराणसी शहर के युवा हैं वो भी बखूबी अपना उत्साह दिखा रहे हैं। ऐसे में युवाओं का क्या मानना है, क्या विचार है, किस प्रकार से वो राहुल गांधी का, अपने नेता का समर्थन कर रहे हैं, इसके बारे में हम जानते हैं। आज जब राहुल गांधी आ रहे हैं वाराणसी में, मतलब आ चुके हैं, और यहाँ से जब उनकी भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकलेगी, कितना आप उनका समर्थन किस प्रकार से कर रहे हैं?
देखिए, युवा वर्ग और जो पढ़ने लिखने वाला छात्र है के साथ साथ देश भर के मजदूर, किसान, वंचित, शोषित महिला, सबके सब एक न्याय की उम्मीद के तौर पर राहुल को देख रहे हैं। जब राहुल आ रहे हैं तो उन्हें लगता है कि वो उनकी बात कर रहे हैं। आज जिस प्रकार से शिक्षा की बात सरकार नहीं कर रही है, रोजगार की बात नहीं कर रही है, महिला हिंसा की बात नहीं कर रही है, देश के मजदूरों की बात नहीं कर रही है, MSME sector की बात नहीं कर रही है, उन सभी मसलों पे काम करने वाले लोग जो खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं, एक युवा के तौर पे 2014 से पहले की मैं मोदी जी की और भाजपा की पूरी प्रचार को देखता हूं तो पाता हूं कि वो शिक्षा और रोजगार सेंट्रिक था, लेकिन 10 सालों में मैं खुद को पा रहा हूं कि मोदी जी हमारे साथ बेईमानी और ठगी किए हैं। तो उस उम्मीद को हम लेकर आए हैं और राहुल जी से मिलकर हम उनके जो हौसले हैं, उनके जो इरादे हैं, उसको और मजबूत करना चाहते हैं कि आप जो युवाओं की बात कर रहे हैं, जो आप रोजगार की न्याय की बात कर रहे हो, शिक्षा की न्याय की बात कर रहे हो, हम लोग BHU से हैं, लगातार फीस में वृद्धि हुई है। कैंपस में आप देख सकते हैं कि IIT BHU की छात्रा के साथ भाजपा का पदाधिकारी गैंग रेप करता है, लेकिन 60 दिनों तक उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं होता है, जबकि पुलिस को 5 दिनों बाद पता चल जाता है। तो मणिपुर से लेकर मुंबई तक की जो न्याय यात्रा निकली है, जिसमें बृजभूषण के भी सवाल है, बिल्किस के भी सवाल है और BHU के भी सवाल है, उन सभी पे और सभी वर्ग के लोग, सभी कम्युनिटी के लोग, युवा हो, मजदूर हो, किसान हो, चाहे बुजुर्ग हो, सब के सब राहुल को एक न्याय की निगाह से देख रहे हैं। हर कोई चाहता है कि जो न्याय की बात हो रही है उसमें अपनी भी बात जोड़े और उसी के लिए हम लोग आए हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये संसदीय क्षेत्र है, ऐसे में राहुल गांधी की ये जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा है, नफरत छोड़ो का वो लगातार ऐलान कर रहे हैं, कितना प्रभावित नजर आई?
देखिए, नफरत छोड़ो बहुत ज़रूरी है इस देश के लिए, क्योंकि हम सभी युवा न्याय चाहते हैं। ना हमको छात्रवृत्ति मिलती है, हमको न कहीं रोजगार मिलता है, हमें अग्निवीर के नाम पर ठगा जाता है, हमारी नियुक्ति पत्र नहीं मिलते हैं। ये सब हम उम्मीद लगाते हैं राहुल गांधी जी से कि वो आने वाले समय में भारत को बदलेंगे और छात्रों को, हम जैसे नौजवानों को न्याय की उम्मीद उन्हीं से है।
बात अगर राहुल गांधी के समर्थन की करें तो लगातार तमाम शहरों पे उन्हें लोगों का समर्थन मिला है, जनता को उन्होंने जोड़ा है। कई सारे वीडियोस भी आए जिसमें वो कभी किसी बच्ची को खिलाते पुचकारते नजर आ रहे हैं, लोगों से प्यार दिखाते नजर आ रहे हैं। आज काशी की जनता में उन्हें किस प्रकार का प्यार, सम्मान और जुड़ाव मिलेगा?
देखिए, हमारे नेता तानाशाही रवैया नहीं अपनाते हैं। जिस तरीके से नरेंद्र मोदी जी भी कल ही किसान के साथ एक दुर्घटना घटी है और तमाम छात्रों के साथ बड़ी दुर्घटना घट रही है, हमारे नेता प्यार की बात जानते हैं, मोहब्बत की बात जानते हैं, सबके सबके साथ मोहब्बत कर रहे हैं, सबको वही सम्मान मिल रहा है। और पहली बात तो ये, नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र होने से पहले बाबा विश्वनाथ की नगरी है। यही बाबा विश्वनाथ नरेंद्र मोदी को बुलाए थे बनारस के अंदर, और बनारस के लोगों को ठगा गया और यही बनारस के लोग बाबा विश्वनाथ के आशीर्वाद से नरेंद्र मोदी को उखाड़ फेंकने का काम करेंगे।
हमने बात की काशी के युवाओं से, जिनका यही मानना है कि नफरत छोड़ो भारत जोड़ो, और आगामी लोकसभा चुनाव का जो मेन मुद्दा है यानी कि बेरोजगारी, महंगाई, इन तमाम मुद्दों पर राहुल गांधी खरे उतरेंगे। और जो युवाओं की सबसे बड़ी समस्या है कि बेरोजगारी, पढ़े लिखे होने के बाद भी आज वो बेरोजगार बैठे हैं, इन तमाम समस्याओं का समाधान होगा और आगामी लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी की ये न्याय यात्रा रंग लाएगी।